भारतीय टीम के बेहतरीन गेंदबाज मोहम्मद शमी आजकल बड़ी सुर्खियों में दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि उनकी पत्नी ने उन पर बड़े संगीन आरोप लगाए हैं। उनकी पत्नी ने उन पर दूसरी लड़कियों से संबंध रखने का आरोप और मैच फिक्सिंग का भी आरोप लगाया है। शमी की पत्नी ने तो इस हद तक कहा कि भारतीय टीम के साथ लड़कियां भी होती है. जब जब भारतीय टीम बाहर दौरे के लिए जाती है तब उनको लड़कियां सप्लाई की जाती है. इसी बात पर अपनी चुप्पी तोड़ते हुए भारतीय टीम के कप्तान कुल एम एस धोनी ने एक बड़ी बात कह दी है. उन्होंने कहा कि यह मोहम्मद शमी का निजी मामला है. उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि शमी क्रिकेट के साथ अभद्र व्यवहार कर सकते हैं, क्योंकि मैं शमी के साथ खेला हूं और मुझे पता है कि शमी कैसे इंसान हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि जब भारत और पाकिस्तान का चैंपियन ट्रॉफी में मैच हुआ था, तब भारतीय टीम को पाकिस्तान टीम ने बुरी तरह हराया था. तब पाकिस्तानी फैंस ने भारतीय टीम को बहुत ही गंदी बातें कही थी. जब भारतीय टीम ग्राउंड से बाहर जा रही थी तब एक पाकिस्तानी शख्स बाप कौन है ऐसा चिल्ला रहा था. तब मोहम्मद शमी ही उनसे जाकर भिड़ गए थे और लड़ पड़े थे. जो खिलाड़ी देश के लिए लड़ झगड़ सकता है वह खिलाड़ी फिक्सिंग करेगा ऐसा नहीं लगता. तो दोस्तों, क्या आप धोनी के बातों से सहमत हो? आपको क्या लगता है, क्या मोहम्मद शमी सच में मैच फिक्सिंग करते थे? आप अपनी राय नीचे कमेंट करके जरूर दीजिएगा।